दोस्तों, ये नौ नियम गांठ बांध लीजिए, ये नौ नियम आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदल देंगे और इन नौ नियमों को ज़रूर सुनिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। पहला नियम, परिवार के साथ मिल बैठकर भोजन करने का प्रयास करें और भोजन करते समय मोबाइल फ़ोन और टीवी ज़रूर बंद कर लें। कन्याओं का विवाह इक्कीस से पच्चीसवें वर्ष तक और लड़कों का विवाह पच्चीस से उनतीसवें वर्ष तक आयु की हर स्थिति में कर हो जाना चाहिए और नई युवा पीढ़ी को कम से कम दो संतानों को जन्म देने के लिए प्रेरित करें। जब भी परिवार और समाज के किसी कार्यक्रम में जाए तो अपनी संतानों को भी ले जाए, इससे उसका मानसिक विकास सशक्त होगा। यदि आपकी कोई एक संतान पढ़ाई में अक्षम है तो उसको कोई भी हुनर वाला ज्ञान जरूर दे और साथ ही प्रत्येक संतान को कम से कम तीन फ़ोन नंबर स्मरण होना चाहिए और आपको भी अपनी संतानों को अपने धर्म और इतिहास की शिक्षा अवश्य दें और उनके मानसिक और शारीरिक शारीरिक विकास पर अवश्य ध्यान देना चाहिए। गांव से नाता जोड़कर रखें और गांव की पैतृक संपत्ति और वहां के लोगों से नाता जोड़कर रखना चाहिए। जंक फूड और फास्ट फूड से बचें। सायकाल के समय कम से कम दस मिनट भक्ति संगीत सुनें और पूरे दिन में कम से कम बीस से तीस पेज किसी भी अच्छी पुस्तक के ज़रूर पढ़ें। आपको पोस्ट कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर आपके पास कुछ भी ना हो लिखने के लिए तो गुड या बैड लिखकर बता दें। सिर्फ तीस दिन हमें फॉलो करके देखिए, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.